दोस्तो सब्सक्राइब कीजे एंडरोइड बड़ी को और बेल आइकन को दबाए सबसे पहले अपडेट्स पाने के लिए नमस्कार दोस्तो एंडरोइड बड़ी में आप से भी का स्वागत है आज हम लोग करने वाले Samsung Galaxy On Max का एक अनबोक्सिंग और छोटा सा ओवर्विव तो चलिए दोस्तो शूरू करते है आज का वीडियो दोस्तो आप लोग देख सकते ये Samsung Galaxy On Max का बॉक्स है और बॉक्स लोग देखेंगे तो बॉक्स में यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स मेंशन किया गया है जैसके आपको बेख पाएंगे यहाँ पर 64-bit Octagonal Processor है इसमें आपको Helio का P25 Lite Processor मिल जाता है साथ में आपको 5.7 इंच का डिस्पले मिलेगा 32GB की internet storage और साथ में आपको 3300 mAh का बैटरी मिलेगा और उसके साथ आपको 4GB की RAM मिलेगा दोनों camera ही यहाँ पर आपको 30mAh मिल जाएगा फ्रेंट पर भी और रियर पर भी रियर कैमेरे का aperture है 1.7 और फ्रेंट कैमेरे में आपको 1.9 का aperture है मिलेगा इसी बार से आप बहुत ज्यादा low light photos काप्चार कर पाएंगे साथ में आपको यहाँ पे Samsung Pay Mini का support भी मिल जाता है चलिए दोस्तों जलने से इस box को open कर लेते और देखते हैं इस box में क्या कुछ में जाता है इस phone को मैंने flip card से 16-1900 उपर में खरीदा है अगर आप खरीदना चाहते हैं तो नीचे मैं description लिक डाल दूगा आप बहुत जाकर चेक कर सकते हैं और यहां पर अगर देखेंगे तो एक SIM ejector pin आपको मिल जाएगा यहां पर यहां पर आपको एक USB cable मिल जाएगा Standard USB cable Earphones अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको एक standard normal सी earphones मिलेंगे कुछ earwards type नहीं मिलेंगे और यहां पर last में आपको मिलता है एक power adapter और इसके rating है इसके rating अगर आप देखेंगे तो 5 volt 1.55 Ampere का यहां पर rating आपको देखने को मिलेगा Definitely यह तो एक fast charger नहीं है चलिए हम लोग इसको side में रखते हैं और देखते हैं हमारे phone में क्या कूश मिल जाता है चलिए दोस्तों सबसे पहले आप लोगों इस phone guy एक typical overview में आप लोगों दे देता हूँ right side में अगर आप देखेंगे तो right side में यहां पर आपको मिल जाएगा एक power button और साथ में आपको एक speaker देखने को मिल जाएगा left side में अगर आपको मिलेगा एक SIM slot और इसके साथ में नीचे और से और एक slot है जिसमें आप एक SIM card और एक memory card लगा सकते तो 2 SIM card और एक memory card आप एक साथ में यूज़ कर पाएंगे इस में आपको कोई problem नहीं होगा Hybrid SIM slot आपको यहां पर देखने को नहीं मिलता है बॉटम साइड में देखेंगे तो बॉटम साइड में यहां पर आपको मिल जाएगा एक Micro USB port for charging and data syncing, साथ में एक primary microphone और एक 3.5mm headphone jack, फ्रेंट साइड में अगर आप देखेंगे, फ्रेंट साइड में आपको capacity buttons मिल जाते है, capacity buttons जो है backlight नहीं है, साथ में आपको यहां पर एक physical home button मिल जाता है, जो एक fingerprint sensor भी है, तॉप साइड में अगर देखेंगे, तॉप साइड में यहां फ्रेंट साइड में आपको फ्रेंट कामेरा मिल जाता है, साथ में Samsung का branding और साथ में earpiece है, और साथ में French glass मिल जाता है, और यहां पर कुछ sensors दिये गया है, इस phone में आपको कोई भी notification LED नहीं दोता है, Samsung के कुछ दिन पहले ही एक और phone आया था, Samsung Galaxy J7 Max, उसमें आपको देखने को मिला था, Samsung का smart glow light, जो कि पीछे में यहां पर smart glow का एक LED था, उसमें भी notification LED नहीं था, और यहां पर कोई भी notification LED नहीं है, और इस पर फ्रेंट पर कोई notification LED नहीं दिया गया है, जो दोस्तों, phone का UI जो है, कैसा देख लेते हैं, तो दोस्तों देख सकते हैं, यह है Samsung का नया phone का UI, और इस phone में आपको Samsung का नया touch switch version मिल जाता है, और Samsung के experience, और साथी में आपको यहां पर Android Nogget out of the box मिल जाता है, जो की काफी अच्छी बात है, तो यहां पर देख सकते हैं, आप लोग Android Nogget out of the box मिल जाता है, और साथ में यहां पर आपको Samsung के experience 8.1 UI मिल जाता है, जो की काफी अच्छी बात है, अगर आप UI को देखेंगे, UI काफी smooth लग रहा है, और यहां पर मुझे कोई भी lag देखने को नहीं मिल रहा है, आप देख सकते काफी smooth ही UI है, और नया version थोड़ा अच्छा लग रहा है मुझे compared to previous old generation versions, चलिए दोस्तों आप लोग इस phone का storage scenario देखा देते है, इस phone में आपको 32 32GB की internal storage साथ में आपको 4GB की RAM मिल जाता है, तो चलिए के देख लेते है, storage में हमें कितना free space मिल जाता है, तो यहां पर आप आप 23.7GB का free storage मिल जाता है, out of 32GB, और RAM में आपकर आप देखेंगे, तो यहां पर 2.1GB का RAM free मिल जाता है, out of 4GB RAM, तो दोस्तों चलिए जल्दी से हम इसका camera on करकर देख लेते हैं, camera में यहां पर आपको क्या ऐसा quality मिल जाता है, दोनों camera आपको 13GB camera मिल जाएगा, और front पर आपको selfie flash मिल जाता है, अंदरे में selfies क्लिक करने के लिए, तो rear camera में आपको 13GB camera मिल जाता है, साथ में आपको autofocus का support मिल जाता है, तो दोस्तों अगर आ आपको देखेंगे, तो artificial light condition में आपको देखेंगे, तो photos tik-tak आ रहे है, photos में थोड़ा बहुत noise है, लेकिन अगर आप well daylight condition में photo click करेंगे, तो इसमें आपको बहुत अच्छे photos देखने को मिलेंगे, जैसे यहां पर आपको दिखाता हूँ, यहां पर एक-दो photos में ने capture किया आपको देख पाएंगे, यहां आपको देखने को मिलेंगे, photos में details बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, photos crisp और clear है, front camera में फिर आपको 30TF है कंitल के आपको camera मिल जाता है और front camera में आपको ились front flash में जाता है, जिसके वियुत आप Angera में इसए अपको soft tweak कर पाएंगे, camera में आलएक से बहुत सारे options आपको इ Newton को यहां पर दिया गये और इसके साथ में आपको 2.5D curved glass display के ऊपर मिल जाता है जैसके आप लोग देख पाएंगे 2.5D curved glass लेकिन को मिलता है हाला कि इसके जो display है, TFT display है, Super AMOLED display नहीं है लेकिन display crisp और clear है, display देखेंगें आपको कोई problem नहीं होगा हाला कि Super AMOLED display होता तो और भी अच्छा हो सकता है चले जली से एक वीडियो प्ले करके दिखा रहेते हैं आप लोगों इसका वीडियो क्वालिटी कैसा है और इसमें आपको viewing angles कैसे मिलेंगे तो दोस्तों जैसे के आप लोगों देख पारें, display काफी अच्छा, crisp और clear दिख रहा है viewing angles आप देखेंगे, viewing angles भी आपको काफी अच्छे मिल जाएंगे extreme angles से भी अगर आप display को देखेंगे, तो display में extreme angles से भी आपको देखने में कोई problem नहीं होगा तो display quality यहाँ पर आपको काफी अच्छा मिल रहा है, हाला कि यहाँ पर TFT display मिल रहा है, फिर भी आप अगर देखेंगे display colors और display में viewing angles आपको बहुत ही अच्छे मिल जाएंगे दोस्तो आप लोगों इसका audio sample सुना रहते हैं इससे आपको पता चल जाएगा कि audio quality इसका कैसा है तो दोस्तो जैसे कि आप लोगों ने देखा audio quality medium है, audio बहुत जादा loud नहीं है और इसका single speaker होने के वजाए से और side way होने के वजाए से अगर आप इस पर हाथ रख देंगी तो आपका sound फुरा दब जाएगा तो यह एक थोड़ी दिख्यत वाली बात है चलिए जल्दीचे इसका fingerprint setup करके देख लेए इसका fingerprint कैसे काम करता है तो दोस्तों मैंने यह आप fingerprint setup कर लिया है और चलिए देख लेते fingerprint कैसा काम करता है और इसका fingerprint है active scanner है तो आपको फोन को वेक करनी की ज़रूरत नहीं है बिना वेक कि यह आपका phone unlock हो जाएगा अगर आपको Samsung Galaxy on Mac से कुछ specific वीडियो देखना है तो चलिए से नीचे कमेंट में बता दीजिए आपको कौन से वीडियो देखना है अगर आप और भी ऐसे वीडियो देखना चाहते तो सब्सक्राइब कीजिए Android वेडी को अगले वीडियो में आप लोगों से फिरते मुलाक सब्सक्राइब के लिए गुद्बाई दोस्तों और आपका दिन सुब्भाव